कैसे हो जवानों, आशा करता हूं कि सभी शानदार और बिल्कुल जबरदस्त होंगे। Bihar police constable 21391 फाइनली 25 तारीख का भी एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। उपस्थिति काफी कम रह रही है, इससे आपके कट ऑफ पे कितना इफेक्ट पड़ सकता है, कितने लड़के प्रेजेंट हैं, कितने लड़के एब्सेंट हैं, कितने लड़कों का रिजल्ट होना है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका Normalisation में किनको ज्यादा नंबर मिलेगा, किनको ज्यादा फायदा होगा, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। किनको ग्राउंड में जाकर फिजिकल की तैयारी करना चाहिए, किनको अभी इंतजार करने की जरूरत है, आइए समझते हैं पूरा डिटेल में। 25 अगस्त के पेपर के बारे में बात करें तो आपका जो है 25 अगस्त का पेपर का लेवल भी जो है बिल्कुल सेम ही देखने को मिला है। ऐसा नहीं है कि पेपर का लेवल चेंज हो गया है, पेपर एज it is आ रहे हैं। तो इसका मतलब जो 21 से 25 का एग्जाम आपको देखने को मिला है, ठीक उसी प्रकार 7, 11, 18, 21 उसी तरह से 25 का भी एग्जाम है और एज it is जो है 28 को जो एग्जाम होगा ऐसे ही देखने को मिलेगा, कोई अंतर नहीं देखने को मिलेगा। अब देखिए सबसे बड़ा जो आपका पॉइंट है उसको थोड़ा सा समझना है आपके उपस्थिति को लेकर। अब उपस्थिति को लेकर क्या चीजें निकल के आ रही है, सबसे पहले तो आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो एडमिट कार्ड को डाउनलोड ही नहीं कर रहे हैं। अब एडमिट कार्ड को क्यों नहीं डाउनलोड कर रहे हैं, इसके पीछे का रीजन भी आपको पता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ऐसे ही फॉर्म को भर दिए थे भगवान भरोसे, और बहुत सारे ऐसे हैं चोरी होगा उनके दिमाग में ये चीज था तो फॉर्म को भर दिए थे कि पेपर आउट होगा तो हम भी घिस घाच के पास हो जाएंगे। बहुत लोगों का पर्पस भी ये था कि चोरी हो जाएगा तो हम काम कर लेंगे, लेकिन सब चीज विफल होता हुआ नजर आ रहा। अभी भी क्या है कि एग्जामिनेशन हॉल में कुछ बच्चे ऐसे हैं, मेल फीमेल दोनों ओएमआर सीट को कंप्लीट नहीं रंग रहा है, जबकि कुछ बच्चों के द्वारा बताया जा रहा है कि हाँ ये ओएमआर सीट अपना रंग नहीं रंगा है, तो उसका देखा जा रहा है भाई 50 कम से कम बोला जा रहा है कि 50 तो कम से कम रंगना ही रंगना है। लेकिन बहुत सारे बच्चे ये काम कर रहे हैं, अब पता नहीं क्यों कर रहे हैं, ये चीजें समझ में नहीं आ रही है, पता नहीं उनका क्या अंदर में सेटिंग है, क्या कर लेंगे, चलिए देखते हैं। लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है, इन लोगों से गुमराह आपको नहीं होना है। तो पेपर सेम ही आ रहा। अब हम कट ऑफ के बारे में थोड़ा सा आपको बाद में बताते हैं, सबसे पहले उपस्थिति समझिएगा। तो देखिए 25 तारीख के एग्जाम था तो लगभग 3 लाख, मतलब कि 2.9 लाख लड़के कैंडिडेट थे, जिसमें से मात्र 2.37 लाख लड़कों ने आपकी एडमिट कार्ड डाउनलोड की, ठीक है। अब देख लो यहाँ पे लगभग आप मान के चलो कि 50,000 के आसपास लड़के जो है एडमिट कार्ड को डाउनलोड ही नहीं किए हैं, ये पहले ही भाग गए, आउट हो गए, ठीक। इसके बाद से उपस्थिति भी जो है आपकी 68% रह रही है, बस 68%। इसके पहले अगर आपका बात करें 21 तारीख को तो उसमें भी जो है छाछठ, अठारह को पैंसठ, इसी तरह से मैंने 60 के आसपास पैंसठ, तिरसठ, अड़सठ, जबकि उपस्थिति काफी ज्यादा रही है। अगर 25 तारीख की बात करें तो यूपी पुलिस का भी एग्जाम था, तो बहुत लड़के यूपी पुलिस को चाहते थे तो यूपी पुलिस का एग्जाम दिए, बहुत लोग बिहार पुलिस का एग्जाम दिया, है ना, इस तरह की चीजें देखने को मिली है, लेकिन उपस्थिति ठीक ठाक था। तो ओवरऑल लगभग 2 लाख के आसपास लड़के हर शिफ्ट में हर दिन देखने को मिल रहे हैं, मतलब कि हर दिन जो है 2 लाख लड़कों का एग्जाम हो रहा। तो इस प्रकार देखिएगा 6 दिन आपका एग्जाम है तो लगभग 11 से 12 लाख या ये 13 लाख भी जा सकता है, इतना ही जो है लड़के एग्जाम देंगे और इतना ही लड़कों में जो है कंपटीशन है। अगर हम सिलेक्शन की बात करें कि कितने लड़के जो हैं सेलेक्ट किए जाएंगे, तो देखिए आपका जो सीट है इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे है। अब इसमें से जो है आपका 5 गुना फिजिकल के लिए बुलाया जाता है, तो मान के चलिए कि एक लाख सवा लाख के आसपास जो है लड़के लड़कों को फिजिकल के लिए सिलेक्टेड किया जाएगा। अब इसमें जो है तैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट लड़कियों का भी सीट है और शेष लड़कों का, तो लड़कियों का चालीस हजार के आसपास फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और लड़कों को साठ हजार, बासठ, तिरसठ, पैंसठ हजार के आसपास बुलाया जाएगा। तो काफी ज्यादा लड़कियों का जनसंख्या है, तो कट ऑफ भी जो है उसी तरह से देखने को मिलेगा। और मैं ये बार बार चीजें बताता हूँ कि लड़कियां भी जो है कंपटीशन में काफी ज्यादा है। तो आप लोग सारा चीजें समझ गए। 1 लाख के आसपास लड़कों का जो है एक लाख सवा लाख के आसपास फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। अब चलिए जो चीज आपको समझना है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। अब कट ऑफ की बात करें तो बिहार पुलिस का पेपर तो हर किसी को पता है भाई, अगर आप 50% क्वेश्चन सॉल्व कर देते हो तो आप बहुत अच्छे, माने एक एवरेज से ऊपर वाले लड़के हो। तो वहीं आपकी कट ऑफ की बात करें तो आपका जो है you R, E W S, O B C और ई बी सी, इनका कट ऑफ आपका जो है 55 से 60 इतना ही के बीच में देखने को मिलेगा। ये मेल कैंडिडेट का हो गया, ठीक है, 55 से 60, ये हो सकता है कि बासठ तिरसठ भी चला जाए, इससे ज्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, एक दो नंबर आगे पीछे आप कर सकते हो। अब देख लो इतना के आसपास अगर आपका चीजें बन रहा, अब 55 भी जा सकता है तो बावन तिरपन भी जा सकता है, ऐसा बात नहीं है। लेकिन अगर आप 55 और 60 के आसपास हो तो आपको बिल्कुल जो है फिजिकल के बारे में सोचना चाहिए। अगर फीमेल की बात करें तो फीमेल जो इस कैटेगरी से बिलोंग कर रही है, इनका जो है 48 से 55 इसके आसपास अगर आपकी नंबर बन रहा है तो आप भी जो है फिजिकल देख सकते हो, इसके बारे में सोच सकते हो। ऐसे मैंने एक वीडियो बना के आपको अपडेट किया था कि कब आपको फिजिकल करना चाहिए, तो आप लोग समझ गए। और जो एस सी एस टी वाले हैं, एस सी और एस टी, अगर मेल कैंडिडेट की बात करें तो ये भी जो है 50 प्लस ही रहेंगे, हो सकता है कि 49 हो जाए लेकिन ज्यादा कम नहीं होगा, ठीक है, 50, 49, 51 इस तरह से जो है कट ऑफ देखने को मिल सकता है। और फीमेल जो है एस सी एस टी 45 से 50 के बीच में देखने को मिल सकती है। तो आप लोग देख लीजिए, एक ई बी सी भी कैटेगरी होता है महिलाओं के लिए स्पेशली, तो वो भी इसी के आसपास रहेंगे।
तो इस तरह से अगर आपका नंबर बन रहा तो बिल्कुल आपको फिजिकल के बारे में विचार करना चाहिए और उसका प्रॉपर गाइड और डाइट लेकर फिजिकल में आपको लगना चाहिए अच्छे समय देखते हुए। तो इस तरह से ओवरऑल कट ऑफ आपका रहने वाला है। सारे ये सात तारीख, ग्यारह तारीख, अठारह तारीख, इक्कीस तारीख, पच्चीस तारीख लगभग जो है आपका दस लाख के आसपास लड़के एग्जाम दे चुके हैं और दो लाख या सवा दो लाख के आसपास लड़के एग्जाम देंगे, क्योंकि हर दिन जो है सेम 2.98 चाहे 2.95 ऐसे ही माने तीन लाख के आसपास लड़कों का जो है एडमिट कार्ड रिलीज किया जा रहा, एग्जाम दे रहे हैं। तो इस हिसाब से अमूमन इतना ही लड़के नेक्स्ट दिन भी एग्जाम देंगे। लेकिन वही है कि आपको पता ही है कि 50 परसेंट, साठ परसेंट, पचास परसेंट तो लगभग अनुपस्थित हो जा रहे हैं, कुछ एडमिट कार्ड ही डाउनलोड नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग अनुपस्थित हो जा रहे हैं। तो ओवरऑल ये चीजें हैं। तो आप लोग समझ गए, इसके आसपास हैं तो बिल्कुल आप लोग इसके बारे में विचार करिए। अब थोड़ा सा हम लोग समझने चले Normalisation को लेकर कि Normalisation में क्या सीन रहने वाला है। तो मैं आपको बता दूं कि Normalisation को लेकर ज्यादा आपको चिंतित नहीं होना है। इसका फायदा किसको होगा ये कोई नहीं आपको बता सकता है। जो एग्जाम कंडक्ट करवा रहा भर्ती बोर्ड सीएसबीसी, वही आपको ये चीजें सही सही बता सकता है या उसी के हाथ में है। क्योंकि आपका जो ये एग्जाम हो रहा सात तारीख को हुआ, ग्यारह तारीख को हुआ, अट्ठारह तारीख को हुआ, इक्कीस तारीख को हुआ, पच्चीस तारीख को हुआ और फिर अट्ठाईस को होगा। ठीक है, अब इसमें से किस शिफ्ट का एग्जाम जो है वो हार्ड मानता है ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर हम इसमें अंतर की बात करें तो तीन दिन का अंतर है, यहाँ पे भी जो है आपका छह दिन का अंतर है, सात दिन का अंतर है यहाँ पे, और यहाँ पे बात करें तो तीन दिन का अंतर है, यहाँ पे भी जो है चार दिन का अंतर है, और यहाँ पे बात करें तो आपका तीन दिन का अंतर है। तो देख सकते हैं यहाँ पे तो ग्यारह और अठारह के बीच में तो ज्यादा दिन का गैप है, लेकिन ये सब चीजें जो है उतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं पैदा करती है। मतलब कि अगर आपको Normalisation के बारे में कोई कुछ बता रहा तो वो कतई सही नहीं है, वो बस एक अनुमान लगा रहा, और मैं भी आपको ये अनुमान लगा के ही बता रहा हूँ। तो हो सकता है कि ये इनके बीच में ज्यादा गैप हो तो अठारह तारीख वालों को थोड़ा सा फायदा हो जाए। अगर पेपर के लेवल से बात करें तो यार सबका पेपर तो सेम ही आ रहा है, ये नहीं है कि किसी का पेपर हार्ड आ रहा है। हम लोग तो इसको छांट नहीं पा रहे हैं कि पेपर हार्ड है और भारी है, ये भर्ती बोर्ड ही डिसाइड करेगा। हो सकता है कि हम जिसको बोले कि सात तारीख का पेपर हार्ड था, लेकिन भर्ती बोर्ड चूज करे कि नहीं इक्कीस तारीख का पेपर हार्ड था, तो उस हिसाब से ना Normalisation करेगा। तो कहने का मतलब यह है कि जिस भी दिन के एग्जाम को अगर भर्ती बोर्ड हार्ड मानता है उस डेट को जो है थोड़ा सा ज्यादा फायदा होगा। और फायदा कितना होगा अगर हम बात करें तो दो से तीन नंबर, चार नंबर। अब जैसे कि सात तारीख वाला जो है, मान लेते हैं कि इक्कीस तारीख डेट को जो है वो मान लिया कि हार्ड पेपर है, तो इसको मिल जाएगा सात से आठ नंबर। तो इसका मतलब ये नहीं कि इसको एक भी नंबर नहीं मिलेगा, इसको भी जो है तीन से चार नंबर मिलेगा, इसको भी चार से पांच, तीन से चार, इस तरह से कुछ कुछ नंबर जरूर मिलेंगे। मतलब कि जितना इसको मिलेगा उससे थोड़ा सा ही कम, लेकिन मिलेंगे जरूर। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। लेकिन जहां तक अनुमान लगाया जाता है कि पेपर जो शुरुआत दिन का होता है उसको जो है Normalisation में थोड़ा सा ज़्यादा फायदा देखने को मिलता है, उसको जो है ज़्यादा वरीयता दी जाती है, क्योंकि फर्स्ट दिन पेपर अनएक्सपेक्टेड आता है तो उसको माना जाता है कि भाई फर्स्ट दिन जिन लड़कों का एग्जाम होगा उनका पेपर हो सकता है हार्ड, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। तो चाहे आपका सात तारीख का एग्जाम हो चाहे अट्ठाईस तारीख का एग्जाम हो, Normalisation में सबको सेम फायदा होने वाला है। और जिस दिन का एग्जाम अगर भर्ती बोर्ड हार्ड मानता है उनको थोड़ा सा ज्यादा फायदा होने वाला है, ठीक। तो ये डिपेंड करता है भर्ती बोर्ड पे। अब इस बार देखिए क्या करता है कि आपको नंबर वंबर शो करता है कि नहीं, क्योंकि Normalisation इस बार किया जा रहा, तो जहां तक है रिजल्ट भी पब्लिश किया जाना चाहिए। ऐसे बिहार में तो जो है कांस्टेबल का रिजल्ट आपको रजिस्ट्रेशन नंबर से या रोल नंबर से पब्लिश किया जाता है, लेकिन इस बार तो कम से कम रॉ मार्क्स और नॉर्मलाइज मार्क्स तो दिखाना ही चाहिए। अब क्या करता है आगे समय बताएगी। तो सब कुछ आप लोग समझ गए कट ऑफ क्या रहने वाला है। उपस्थिति कम होने से कट ऑफ पे कोई असर पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि इस समय अनुपस्थित वहीं रह रहे हैं जिनसे कोई मतलब नहीं है, वो रहे तब भी कोई घाटा नहीं और ना रहे तब भी कोई फायदा नहीं, ठीक है। तो उनके उपस्थित रहने और ना रहने से कोई दिक्कत नहीं है, बस ये है कि थोड़ा सा कंपटीशन देखने में लगेगा कि कम है, ठीक। Normalisation का फायदा क्या है, घाटा क्या है, ये मैंने आपको बता दिया। सभी को ऑल दी बेस्ट. और बिल्कुल आप जो है कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपने कितने प्रश्न सही किए हैं और आपका किस दिन एग्जाम था।